रावण जोर जोर से हंसते हुए अपनी दस सिर वाले रूप में आता है। रावण राम से बोलते हैं,
इतना क्यों इतरा रहे हो? रावण के सामने आए हो तो सिर झुकाकर आओ।
राम जी रावण को जवाब में बोलते हैं,
तू इससे पहले अगर सिर झुकाकर आ जाता तो कदापि तेरे बच जाने की संभावना हो सकती थी, परंतु अब तो तेरा सिर काटना ही अनिवार्य हो गया है।
रावण बोलता है,
अरे तपस्वी, अभी तक तुमने जिन योद्धाओं को मारा है मैं उनके समान नहीं हूं। मेरा नाम रावण तीनों जिनका यश गान करते हैं, लोकपाल तक जिनके पास बंधी है। ये मत भूलना कि आज रावण से सामना है, रावण से।
राम जी बोलते हैं,
नीच निचाचर असहाय स्त्रियों पर वीरता दिखाने वाले कायर, तू किस बात पर अपने को वीर कहता है? धर्म की मर्यादा भंग करने वाले पापी, तेरे समस्त पापों का दंड आज तुझे अवश्य मिलेगा।
और राम जी अपने धनुष बाण से रावण का सर धड़ से अलग कर देते हैं। रावण का सर जैसे ही धड़ से अलग होता है, उसके मुंह से निकलता है।
श्री राम श्री राम।
अंतिम समय में रावण के मुंह से राम का नाम निकला, जिससे उसका उद्धार हो गया और उसके पाप धुल गए। प्रभु श्री राम जब लंकेश पर विजय प्राप्त कर अयोध्या लौटे तो माता कौशल्या ने अपने बेटे से पूछा।
तूने लंकापति रावण को युद्ध को कैसे पराजित किया?
राम ने बड़े ही शांत स्वभाव से कहा,
मां, मैंने रावण का वध नहीं किया। रावण को उसके अहम ने मारा, उसके अहंकार ने मारा।
इस संदर्भ में एक कथा सुनी थी, उल्लेख करना चाहूंगा। प्रकांड पंडित रावण को ज्योतिष का असीम ज्ञान था। शायद इसी ज्ञान के उपयोग से उन्हें ये आभास हो गया कि जिस पुरुष से उनका सामना हुआ है वह साक्षात श्री सच्चिदानंद हैं। उद्वेलित और चिंतित अवस्था में वे अपने आराध्य महादेव की शरण में पहुंचे और उनसे प्रश्न किया, हे।
हे महाकाल, आप तो अंतर्यामी हैं। आपको मालूम है कि ये रघुवंशी पुरुष कौन है। कृपा करें, अन्यथा आर्षेय पुलत्स्य का संपूर्ण कुल नाश हो जाएगा। महादेव ने कहा।
भक्त, ये लीला तो अटल है, कर्म का चक्र है, किंतु मेरे भक्त होने के नाते मैं तुम्हें एक राज्य बताता हूं। श्री हरि की उपस्थिति में देह त्याग करने वाले हर असुर, मानव, जंतु को मोक्ष प्राप्त होता है। वो सदा सदा के लिए जीवन चक्र से मुक्त हो जाता है। अतः तुम युद्ध में पहले अपने कुल जनों को श्री राम के समक्ष भेजना, इस तरह तुम्हारे पूरे कुल का कल्याण होगा और अंततः स्वयं मोक्ष को प्राप्त हो जाना।